बहुत ही पकाउस आगबार था आज का कुछ मज़ा नहीं आए आज पढ़ने में बढ़ ठीक है उनको देखेंगे प्रीमें इंटर्वी के पॉट्व से क्या QUESTION COMMENT तो देखेंगे सबसे बहला जो मुद्धा था बिल्किजबानु काैस था वह देखेंगे कि गुजरात की स्टेक MWC ने बिल्किजबानु के जो रियाक Sherlock तो ऐससे में कोट में रिव्यू पेटिशन डाला गया वो क्या है वो देखेंगे इसके लावा फीमेल सेक्योरिटी यहां पर जो अप्लिकेशन होती है रैपिटो टाइप और यह ओला उबर जो जितने भी अग्रीकेटर होते हैं तो वहां पर कई सारे मॉलेस्टेशन और रेपके के सामने पूरा इसमें तमिल्स को क्यों नहीं आठ किया गया मेरे पास एक और मैंचने कि उसमें तब जो तिबतियन बुद्धिस ने उनको क्यों नहीं आठ किया गया तो यह कानूम को एक बड़ी देखेंगे होरिजॉंटल रिजरवेशन के होता है उत्राखन में बिलपास हुआ ह जिसमें कीवर्ड मेंचन है होरिज़ॉंटल रिजरवेशन क्या कॉंसेट बताऊंगा होरिज़ॉंटल रवर्टिकल का इसके लावा अर्जुन आवाट और खेलरतन आवाट नहीं है राश्वतिम होद्या ने वह क्या है देखेंगे यूरिया फटिलाइजर को लेग एक ब अबजेक्ट करें हैं इसके शुरू करते हैं अज की मज़ूरी अनच्याटमिया सब्सक्राइब करने के लिए रफ्टार और असलेट बाच आच से शुरू हो चुके हैं एक दिसम्बर से 300 गंटे के बैके इनको सब्क्राइब करने के लिए यूज्य को दुपता साथ के इंगल और इंग्लिश दोनों भाशाओं में अवेलेबल रहेंगे एंड इसके अलावा अनके आडमी पर भी प्राइज रॉप उफर चाल हुआ है तो यूज दो रेफल कोड मदद गुपता दो समबर तक प्राइज रॉप उफर चाल हुआ है आज का पहला मददा है बिल्किस बानों का केस देखिए आपको यह पता है कि कोड का काम होता है सजा देना की क्या तो यह जो कोड का काम है सजा देना अगर आपको कोड की पनिशमंट से रेमिशन चाहिए मतलब कि आप वहां से चूटना चाते हो तो उसके लिए आपके बास कई सारे सल्यूशन पॉसिबल है अगर आपको कोड ने सपोस्कर यह उमर कैस की सजा दिया या फासी की सजा दिया है तो आपके पास ऐसे केस में तीन पॉसिबल रस्ते होते हैं कोर्ट क्या जुडिशरी हमारे डेमोक्रेसी में तीन स्थम्ब होते हैं जुडिशरी लेजिसलेचर और एग्जेकेटिव जुडिशरी अगर आपको कोई पनिशमंट दे रहा है और आप उस पनिशमंट से बाहर निकलना चाहते तो आपके पास तीन रस्ते होते हैं प्रेजियंट गवर्नर और एक स्टेट गौर्णमेंट पॉलिटी में आपने पढ़ा है कि प्रेजियंट गवर्नर के पास रेमिशन की पावर होती है जहां पर वो पार्डन कम्यूट रेमिट रेप्राइफ कर सकते हैं कि मतलब अगर कोई भी सज़ा को कम कर सकते हैं आपको माफी नामा दे सकते हैं जिसको मर्सी पेटीशन भी बोले आता है तो प्रेजियंट और गवर्नर के पास रेपावर होती है लेकिन आप में से बहुत कम लोगों को यह पता है कि अपार्ट सॉम प्रेजियंट और गवर्नर हमारे यहां एक ना हो तो आप भी किसी को रेमेशन दे सकते हो कहने का मतलब है कि अगर एक कैदी है और वो अपनी सज़ा को कम करवाना चाहता है तो वो इंडियन कॉंस्टिउशन के अंदर दो लोगों को मर्सी पेटीशन भीच सकता है देखिए अपना जो कॉंस्टिउशन है वहां पे प्रे कि वह क्या पूछ रहा है वह पार्टनिंग पावर गिवन इन ला कॉंस्टिशन पूछ रहा है या जनरल पूछ रहा है मतलब कि प्रेजेंट और गवर्नर की जो पार्टनिंग पावर जेंव सिरफ वस्टिशन में दी गई है आर्टिकल 72 और 161 में लेखिन जो CRPC का सेक्श पाट है प्रेजिएंड एक्जेगेटिव का पाट है गवर्नर एक्जेगेटिव का पाट है और जुडीशेटि ने पनिश्मेंट दिया है तो क्या हम यह बोल सकते हैं कि पाट है तो बिल्किस बानू यह 2002 में गुजरात में रायट्स होते हैं 2002 में गुजरात में जो रायट्स होते हैं उस टाइम पे बिल्किस बानू एक महिला है जिनका रेप होता है और उनके जो रेपिस्ट हैं वो गुजरात की जिल में बन थे हैं उन्होंने गुजरात की स्टेट गौर्मेंट को CRPC के अंडर application डाली और गुजरात की सरकार ने उनक तो उमर क्यात पूरा होने से पहली रिहा कर दिया मतलब कि उनकी जो punishment थी वो पूरी होने से पहली उनको रिहा कर दिया तो ऐसे में बिल्किस बानू ने सुप्रीम कोर्ट में एक petition डाले और ये बोला है कि गुजरात स्टेट गौर्मेंट ने section 432 और 433 का misuse कर रहा है उन्ह पूरात स्टेट गौर्मेंट ने जो remission का यहां पे decision लिया है वो गलत है और basically उन्होंने उनके decision के खिलाब यहां पे Supreme Court में challenge कर रहा है तो यहां पे जो major मुद्दा मेर को बताना था वो यह था कि executive के पास तीन तरीके से power होती है judiciary के decision को overturn करने की एक state government CRPC के अंडर 72 और 161 के प्रेजिएंट और governor की power in the Indian Constitution बाकी तो Supreme Court देखेंगे क्या judgment देखा यह मुद्दा क्लियर रेक्ट राइट तो हमने आप पे mains का aspect देख लिया प्रिलिम्स का aspect देख लिया और प्रिलिम्स में specifically mentioned होगा कि Constitution के अंदर किसको पार्टनिंग पावर दी गई है तो आप लिखोगे सिर्फ प्रेजिएंट गवर्णर और जनरल अगर हम criminal jurisprudence की बात करते हैं जनरल अपने criminal system की बात करते हैं तो उसमें किसको की पावर दी गई है प्रेजिएंट को गवर्णर को और section 432 433 के अंदर स्टेट गवर्णमेंट को यहां पर एक चीज और जहां रखेंगे कि जो स्टेट गवर्णमेंट decision लेती है यहां पर हो कई सारे factors consider करती है बेसिकली एक review board बनाया जाता है वो review board का जो है review लिया जाता है कि यह जो हम क्यादी को रिया करने की बात कर रहे है या इसकी punishment कम करने की बात कर रहे है तो क्या वो actual में करना चाहिए नहीं तो review board इसके अलावा inspector general of police जो होते है जेल के recommendation पे अगला मसला है female security and rapido इधर एक वो बड़ा सा celebrity आते हो कहता है मान बबबन की सला rapido ही चला अभी वो आज कल गाया है बै इधर क्या हो रहा है देखिए rapido एक aggregator है जहाँ पे आप bike book कर सकते हो कि एक जगा से दूश्य जगा जाना है तो ऐसने में उसका driver जो है वो rape case में पकड़ा गया है कि उसने एक customer का जो rider थी जो महिला ने वो बाइक बुक करी थी उसके rape case में का एक driver पकड़ा गया है और बाद में पुलिस ने तकीकात करी बाद में जब तकीकात हुई ते पता चला कि यह जो driver है पहले भी ऐसे cases में अंदर फस चुका है तो question mark यहाँ पर यहाँ पर यह उड़ता है महिला security के point of view से GS paper one social issues के point of view से GS paper one social issues के point of view से यहाँ पर major मसला यह उड़ता है कि अगर यह जो company वाले हैं यह ड्राइवर्स को हायर कर रहे हैं अब आप देखिए यहाँ पर अलग-अलग cases हो सकते हैं आपने बीच में कुछ टाइम पहले case सुना होगा कि वह zomato वाले के ओपर एक महिला ने जूटा इल्जाम लगाया था यह आपने देखा होगा कि कई बार यह ओला उबर वले भी जो हैं इनके भी कई ड्राइवर ऐसे रेट के स्मॉले स्टेशन के स्वागरा में पकड़े गाए हैं करेक्ट आया ना बताइए तो ऐसे में यह जो पूरे के पूरे अग्रीगेटर सेंचाहिज रोमाटो स्वीगियो ओला उबर या फिर अपना रैपिड वगरा और ऐसी बहुत सारी अप्लिकेशन आतकर ब्लिव और यह सब करके बहुत सारी अप्लिकेशन आ रही हैं जो आग्रीगेटर हैं जहाब आप कुछ भी ब्यूटी ट्रीट्मेंट वगरा करवाना और बाबू का बढ़ यह सब तो अभी मेरे को त्यार होना और यह सब तो घर में लोग आते हैं मतलब कि क्या सेफटी है मतलब कि हो जो लोग आ रहे हैं आपको सर्विस देने एसी की सर्विस करने और यह सब करने तो उन बंदा सर्विस दे रहा है उसकी चारेडिबिल्टी है यहां पर वो पुछन माख उटता है कि आपने उसकी बैग्राउंड वेरिफिकेशन कैसे करिया आपने उसका बैग्राउंड चेक ठीक से करा है या नहीं करा है तो यहां पर इस अवाल उटता है यहां पर आपसे एक बात और पूछी रहा सकती है कि अगर हमारे को फीमेल लेबर पाटिसिपेशन बढ़ाना है अगर हम चाहते हैं कि महिलाएं काम करने भार निकले तो उसमें हम सब लोग यह लिख दते हैं कि सरकार ने एक बिल पास कर रहा है अगर ट्रांसपोर्ट ही सेफ नहीं होगा तो फिर घर वाले महिलाओं को डी मोटिवेट करेंगे कि नेदे को भार सेफ नहीं है यह जो है सेफ नहीं है तो ऐसे में आप काम पर मत जाओ मतलब वही वाला फिर फैक्टर आ रहेगा कि हाँ भाई स्कूल टीचर बन जाओ तीन बड़े घर आ जाना या फिर बैंक की नौकरी कर लो पांच बड़े घर आ जाना मतलब कि कोई ऐसे अगर बाहर निकल के काम करना चाहते तो उसके ओपर एक क्वेश्चन वाक उठेगा तो यह इसको आप दो तरीके से देख सकते हो एक कॉर्प स्कूल बेंच इसकी बनाइए जिसमें दो फीमेल जजज़े अब सवाल उठता है कि इसके पॉटिव और नेगेटिफ के आप से फीमल पार्टिसिपेशन इन जुडिशेरी के बारे में पूछा रा सकता है या फिर आप से सेंसिटाइजेशन के बारे में पूछा रा सकता ह भरत्रहं हैं याद आरे करल मैंने बताया था कि इन आरiding या क्यामरा प्रोसीडंग के में प्राइवट प्रोसीर अ क्योंट विट्टे में उनकी आइडेंटिटी को कंसील रखना चाहिए उनको पब्लिक नहीं करना चाहिए उनके बारे में कोई आर्टिकल नहीं चापना चाहिए और फीमल जाज होनी चाहिए याद करो कल मैंने आपको रेप का प्रोसीजर बताया था कि किस तरीके से महां पर केस चलत तरिक में टोटल 34 judges की seat है उसमें से तीन महिलाएं जज हैं बस मतलब कि 3 upon 34 आप तरके देखो तो approximately आपको 9% मिलेगा answer महिलाओं की आबादी में proportion कितना है 50% approximately 48-50% सुप्रीम कोट में कितना proportion है उनका 9% से भी कम atrocities महिलाओं के खिलाव कम हो रही हैं बढ़ रही हैं रेप Case, Acid Attacks बढ़ रहा हैं काम हो रहा हैं बढ़ रहा हैं तो ऐसे हमें domestic violence बढ़ रही है महिलाओं का number 9% क्यों है female judges की bench बनाई बहुत अच्छा step है इसमें कुछ गलत नहीं है यह positive step है लेकिन अगर आप gender sensitization के point of view से बात करते हो कि हमारे महिलाओं को justice कब मिलेगा when will females get justice तो उसका एक बहुत बड़ा factor है कि महिलाओं जब तक वकील यानि कि advocate और judges नहीं बनेंगी यह प्रिलिम्स का एक fact मैंने आप लिख दिया 1989 में पहले जो female judge थी वो थी जस्टिस फातिमा भी वी यह अगर आपको छोटा मुटा एक्जाम देरो बैंक पी और वगरा का तो उसमें काम आ जाएगा बाकि UPSC का क्या analysis है वो मैंने इदर बता दिया आपको अच्छा यहाँ पर अगर आप इस debate को extend करना चाहते तो आगे extend कर सकते हो कैसे कि यहाँ पर हमने females की बात कर ली अब यहाँ पर सुफ्रीम कोट ने 6-7 साल पहले की बात है सरकार को एक आदेश दिया था आपने अब पासपोर्ड बनवाया और अधार कार्ड बनवाया उसमें gender पूछता है पहले क्या होता है gender के कॉलम में दो नाम होते थे male या female फिर उसके सुप्रीम कोट ने बोला कि नई भाई अभी आपको तीसरा gender भी transgender तो अभी आप अगर अपना पासपोर्ड अधार वगरा ये पैन कार्ड वोटर कार्ड बनवाने जाते हो तो जेंडर के कॉलम में आपसे पूछेगा male female या अधर या transgender लिखा होगा मतलब कि जितने भी सरकारी का अगर डॉक्यूमेंट है वहाँ पे तीन जेंडर जो है रि लेजबियन गे बाइसेक्श्वल लोगों काना भी जरूरी है तब ही उनके राइट्स काया पर संसिटाइजेशन हो पाएगा गेडिंग इट अगला मुद्दा इसके बाद अगर सेशन में कोई इगलेचा है तो उसमें मेरा हाथ नहीं है आपको पता है कि दो हजार उन्निस में एक कानून पास हुआ था दाएट इस सिटिरेंशिप अनुन राइट ट्विंटी नाइटीन जहां पर बोला गया था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगलादेश से जो भी जो भी हिंदूस टिक क्रिस्चन जैन पार्सी बुद्धिस्ट 31 दिसमबर 2014 से पहले आएंगे इल्लीगली उनको यहां पर नाचुरिलाइजेशन से सिटिरेंशिप दी जाएगी उनको यहां पर नाचुरिलाइजेशन से सिटिरेंशिप दी जाएगी यही था कानून सिटिरेंशिप अमिनमेटर 2019 शाहिन बाग प्रोटेस जिसके अगेंस्ट हुआ था बदाएए अगर ऐसे वो ने की क्या बात करते हैं आप जान दे देंगे इसके लिए ठीक है तो ऐसे हमें पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश से जितने भी हिंदू, सिख, क्रिश्चन, जैन, पार्शी, बुद्धिस्ट आएगे 31 संबर 2014 से पहले इल्लीगली उनको भारत की नागरिकतर दे दियाएगी मतलब की उनको 예 spun, और इसका, यह पास्ट ट्रीटिज़रनशिप उन लोगों को दी जाएगी के basic लिए अगर हम अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बंगलादेश की बात करते हैं, तो तीनो Islamic देश हैं Bangladesh को Official Religion इसलाम है Pakistan को Official Religion इसलाम है Afghanistan को Official Religion इसलाम है ये तीनों के तीनों का Official Religion इसलाम है ऐसे में यहां पे जो धार्मिक Earl संक्या क्या क्या मतलब कि religious minorities हैं उनका यहां पे religious persecution धर्म के नाम पर उत्पीड़न हो रहा था भारत सरकार ने बोला कि हम moral high ground attain करते वे हम महात्मा गांदी के ideology को follow करते वे कि हमारे को किसी का भी उत्पीडन नहीं बरदाश करना है जो यहाँ पे non-muslims हैं जिनका उत्पीडन हो रहा था हमने बोला कि आप इंडिया में आ जाओ हम आपको fast-track citizenship देने को तयार हैं तो ऐसे में जिन लोगों का religious persecution हुआ है सिरफ उनको यहाँ पे fast-track citizenship दी जाएगी एक keyword आपको note करना है religious persecution जिनका हुआ है धरम के नाम पे उत्पीडन जिनका हुआ है सिरफ और सिरफ उनही यहाँ पे fast-track citizenship दी जाएगी नाचुरलाइजेशन के अंदर बता यह सराया ना जिनका religious persecution हुआ है सिरफ और सिरफ उनही यहाँ पे citizenship मिलेगी नाचुरलाइजेशन के अंदर हिंदू सिक्ट, क्रिस्चिन, जान, बुद्धिस, पार्सी ठीक है यह वाला सवाल हमने भी सरकार से पार्लेमेंट में पूछा थे कि कैसे पता चलेगा नितिन भाई की persecution हुआ है नहीं हुआ इसके लिए आप यह वले भाई सब को RTI डाल सकते हैं उसके बाद आप कल से क्लास में नहीं आए तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है ठीक है अब देखिए यहां पर कई question उठते हैं question यह कि आपने पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगलाजेश का religious persecution देख लिया आपने मैनमार का religious persecution क्यों नहीं देखा point number one आपको यह पता है कि मैनमार में रोहिंग्या Muslims जो हैं वो minority में हैं ऐसे में जो रोहिंग्या Muslims हैं उनको मैनमार की military ने डरा धमका के भगा दिया जो आज बांगलादेश के Cox's Bazar area में रह रहे हैं आपने उनको shelter क्यों नहीं दी आपने उनको citizenship क्यों नहीं दी सबसे बहला question यह उड़ता है कि वो भी तो persecuted है मैनमार की military ने रखाइन state से यह मैनमार का रखाइन state है मैनमार की military ने रखाइन state से रोहिंग्यास को जो भगाया वो भाई सब धरम के नाम पर भगाया कि आप बुद्धिस्ट नहीं हो आप मुस्लिम आप भागो यहां से तो जब वो भी religiously persecuted हैं तो आपने उन्हें citizenship क्यों नहीं दी point number one मैनमार के रोहिंग्या मुस्लिम्स को citizenship क्यों नहीं मिली correct? हाय ना point number two यहां पर एक और धरम है तिबतियन बुद्धिस्ट चाइना की सरकार उनका भी उत्पीडन करती है धरम के नाम पर क्या आप तिबतियन बुद्धिस्ट हो आप भागो यहां से इवन चाइना की सरकार तो जिंग्जियां गेरिया में उईगूर मुस्लिम्स का भी religious persecution करती है तो आपने उन दोनों को citizenship देने की बात क्यों नहीं करी यह भी तो आपके नेबरूड में है आप यह तर्क दे रहे हो कि बांगलादेश, पाकेसन, अफगांदेशन हमारे नेबरूड में है तो भाई चाइना और मैन मार भी तो आप ही का नेबरूड है वो किसी और का नेबरूड थोड़ी ना है बताइए हाँ है ना चौत्थी बात तमिल नाडू की सरकार ने चौत्थी बात उठाई है तमिल नाडू की सरकार ने सुप्रीम कोट में एक एफिडेविट फाइल करा है और उन्होंने यह बोला कि भाई साब देखो शिरिलंका में दो कम्यूनिटीज रहती है श्रिलंका में दो कम्यूटीज रहती हैं एक है सिंहालाज और एक है तामिल सिंहालाज जो हैं they are mostly buddhist सिंहालाज जो हैं they are mostly buddhist और तामिल जो हैं ये हिंदू और मुसलिम दोनों हैं लेकिन mostly हिंदूज हैं ये हिंदूज और मुसलिम दोनों हैं लेकिन mostly हिंदूज है शिरिलंका का composition समझा रहे हैं मेज़ोरिटी में आपे सिंधाला बुद्धिस्ट हैं और यहाँ पे माइनारिटी में तमिल्स हैं और तमिल्स जो हैं वो हिंदू-मुसलिम दोनों हो सकते हैं पॉइंट नमबर वन क्लियर होता है ठीक है तो तमिल नादू की स्टेट गवर्मन ने बोला कि भाई जब यहां पर तमिल्स का भी persecution हो रहा है तो आपने इस बिल के अंदर तमिल्स को क्यों निंख्रूड कर ऐसे बहुत सब तमिल्स जो शिरिलंका जान बचा आके भागते हैं और तमिल नाडव आ जाते हैं वह लोग यहां पे रह रहे हैं एलीगली तो तमिल नाडव की सरकार ने बोला कि भाई यह आपने नॉन मुस्लिम्स को यहां पर शेल्टर दे दी जो पाकिस्टान अफगानिस्थान बंगलादेश से आ रहे हैं सही बात है देन बुदिस्ट उईगूर मुसलिम्स और टमिल्स को शेल्टर नहीं दिया सिटरेंशिप देने की बात नहीं करी उनके राइट सहां पर वाइलेट हो रहे हैं एंड हैंस यह बिल अनकॉंस्टिडूशनल है ऐसा तमिल नाड़ू की सरकार ने क्लेम कर आए एक एक पॉइंट क्लि दूँगा उसमें कोई पॉइंट नहीं है यहां पर मेजर बात जो हमारे को समझनी है वो यह समझनी है कि अगर आप मेंस 2023 दे रहे हो और उसमें सिटरेंशिप ए ममिनमेंट आक्ट के उपर क्वेश्चन आता है यह 2019 का कानून कैसा है तो आप इसकी तारीफ भी करोगे कि हम हम शेल्टर दे रहे हैं और यह अच्छा विल है इसकी खराबियां भी लिखनी होंगी मैंने आपको हमेशा बोला है कि जब भी मेंस में आंसर लिखोगे तो उसके प्रोजन कॉंस दोनों लिखने है मतलब की पॉजिटिव और नेगेटिव साइट दोनों लिखनी है पॉज इनको हमने क्यों एक्सलूट कर रहा है इसका कोई लॉजिकल रीजन नहीं है जबकि इनका भी पर्सीकूशन हो चुका है तो इस तरीके से आप इसको नेगेटिव में यूज़ कर लोगे पॉइंट को अब एस्पिरंट क्या लिखेगा गॉर्मेंट अफ तमिल नाडू से तमिल्स है बेने एक्सलूट फ्रूट फ्रूट अब एस ताइप की बाभू सोने वाली लाइंविज नहीं लिखनी स्कूल से बाहर आचुके अब तो कोई अच्छी लांविज लिखनी है मतलब की दब बिल इस इन विलेशन अ अब एक्सलूट इन आए एक्सलूट रहा इ दिमाग में बात जा रही है हाँ है ना यह है अपना citizenship amendment act का मसला नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टन मसला है यह वर्टिकल एंड होरिजॉन्टल कोटा इसके बारे में पता सब को है लेकिन कभी किसी ने रेलाइज नहीं करा फटा बट से सेशन लाइक कर दो और टेलीग्राम च जो कोटा होता है reservation आरक्षन यह दो टाइप का होता है एक होता है vertical कोटा एक होता है horizontal कोटा दो प्रकार का कोटा होता है वर्टिकल कोटा और होरिजॉन्टल कोटा ठीक है देखिए वर्टिकल कोटा क्या होता है यह सपोस्ट करिया हमारी population है यह हमारी population है ठीक है सपोस्ट यह है general class SC ST EWS OBC रटना नहीं है सिर्फ समझना है क्या आपको दिख रहा है कि मैंने यह population में divisions create कर दिये population में division create कर दिये जहां पर मैंने बोला कि schedule cast को schedule tribe को EWS को और OBC को यह जो vertical line मैंने हरे रंग की बिनाई है ध्यान से देखो भरे रंग की vertical line मनाई है और यह बोला कि यह जो population के sections हैं SC ST EWS OBC इनको आरक्षन मिलना चाहिए इसे कहते है vertical quota कि जहां पर आपने एक community identify कर ली जहां पर आपने community identify कर ली और यह बोला कि इनको reservation मिलना चाहिए तो EWS was a part of vertical quota जो जो सरकार लेकिया यह थी अभी Supreme Court ने जिसको बोला है implement कर सकते हो SC ST OBC EWS यह चारो vertical quota का पार्ट है कि पूरी population में अपने vertical lines राली और बोला कि जो SC वाले कॉलम में आ रहे हैं उनको reservation ST वाले कॉलम में उनको reservation EWS वालों को reservation और OBC वालों को reservation vertical reservation यह point समय आता है that what is vertical reservation exactly yes point number one point number two horizontal quota horizontal quota का मतलब होता है quota within quota quota के अंदर quota suppose करिए मैंने बोला कि अब हमारे को महिला अरक्षन देना चाहिए हमारे को महिला अरक्षन देना चाहिए हमने क्या करा यह बोल दिया कि general class की महिलाओं को 30% sheet मिलनी चाहिए schedule class की महिलाओं को 30% sheet मिलनी चाहिए schedule tribe की महिलाओं को 30% sheet मिलनी चाहिए EWS महिलाओं को 30% sheet मिलनी चाहिए और OBC महिलाओं को 30% sheet मिलनी चाहिए quota within quota आप रिपीट कर रहा हूं, कि आपने पूरी population ली और erection क्रिएट कर दिया, SC, ST, OBC, EWS, आपने पूरी population ली और इनका reservation क्रिएट कर दिया, इनका एक quota क्रिएट कर दिया, vertically, that is SC, ST, OBC, EWS, वर्टिकल रिजर्वेशन अब आपने बोला कि इनी के अंदर फॉर एजंपल पंचायत का केस लो आपको पता है पंचायत में वन थर्ट सीड जो महिलाओं के लिए अरक्षण थे हैं 33% सीड जो है पंचायत में महिलाओं के लिए अरक्षण हुआ है है ना बताओ जल्दी येस अभी समझ आएगा और ये बात आप पढ़ो के तो आपको समझ आएगा यूज्वली आइस्पिरेंस से गलत नमस्त है देखिए एक पंचायत में महिलाओं को 33% अरक्षण दिया हुआ है हाजर दिया हुआ है वो 33% अरक्षण आपको पता है महिलाओं को कैसे दिया हुआ है पंचायत का एक्जांपल लेते हैं सेट में ओविसे रिजरुवेशन होर जगा नहीं है ओवी सी मैं मान लेता हूं कि ओवी सी है अभी के लिए हर स्टेट में अलग प्रोवीशन है यह पंचायत का सीन यह एडब्लु अस होता नहीं पंचायत में तो बनाया नहीं सब्सक्राइब अब देखिए यहां पर क्या जन्रल को सीटे मिल रही है, स्ट को सीटे मिल रही है, स्ट को सीटे मिल रही है, यह हो गया वर्टिकल रेजरवेशन, कि आपने कास्ट के बेसिस पे क्राइटीरिया के बेसिस पे सीट को डिवाइड कर दिया, आरक्षित कर दिया मैइ न सेमह पर कि इन सीटों पर सिर्फ से बैठ सक ने इन सीटों प्राव से सरफ स्ट बी इस वर्ति और टिकल लिज בׇशन इतना समर्थ गतर फिर नेक्स पॉंइंड आन श्मजाऊंगो इतना समर्थ है नहीं फिर नेक्स पॉंफे पिंट सम्जाऊंगो यह सान डुर्ल मैव वो आरक्षित है 33% seats are reserved for female candidates, पंचायत में यह है, आपको पता हो कैसे implement होता है, आप में से बहुत लोगों को नहीं पता होगा, यह जो 130 seats हैं, यह पूरी 130 seats पंचायत की नहीं है, यह पंचायत की 130 seats नहीं है, इसमें क्या provision है, समझेगे, कि जनरल में जितनी सीटे हैं वहाँ पे 33% पे जनरल महिलाएं बैठेंगी और बचे वे पे कोई भी बैठ सकता है जितनी स्केडियूल कास्ट के लिए सीट्स रिजर्वड है उसमें से 33% पे स्केडियूल कास्ट की महिलाएं बैठेंगी 33% पर schedule tribe की महिलाएं बैठेंगी और 33% पर OVC की महिलाएं बैठेंगी यह actual provision है जो constitution में लिखाव है this is the real provision 33% जो erection है वो सारी seatों का एक साथ नहीं है 33% जो erection है constitution आप ध्यान से पढ़ो तो इसमें 33% general के लिए 33 SC के लिए 33 ST के लिए अगर स्टेट बिलपास करता है तो 33 OVC के लिए यह प्रोबीजन है actual में समझ आ रहे है है हाँ यह ना बताइए सर getting it or not आरक्षन के अंदर आरक्षन quota within quota दिखता है quota within quota दिखता है हाँ यह ना कि पहले SC ST OVC को quota दिया पंचायत में OVC quota मैं बार-बार repeat करो state to state vary करता है Constitution में बोलावाए कि state could decide करेगा कि OVC quota देना है नहीं देना और उसके बाद इस quota के अंदर एक और quota 33% महिला अरक्षन का इसे कहते है horizontal reservation कि आपने पहले create करा SC quota vertically और उसके अंदर 33% seat महिलाओं के लिए अरक्षित कर दी horizontal quota clear हो गया vertical and horizontal quota क्या होता है बताओ भाई शमर आता है ये दो prelims के factual points है sports के आजकल news आती है कई बार तो मेजन ध्यान चंद थेल रहतने आवाड जो sports का सबसे highest award है वो दिया गया है अचंद कमल को जो की table tennis के player है और 25 players को अर्जून अवाड दिया गया है जो की sports का second highest award है किसने दिया राष्टपदी महोदया द्रापदी मुर्भूने ये दोनों नाम याद कर लेना इसमें जो अर्जून अवाड एक मिला है निखाद जरीन को मिला है जो की boxer है तो ये कभी sports का question फस जया वैसे आपको बता UPSC sports बहुत ही कम पूशता है next fertilizer policy 67% पर कोई भी SC ST बैट सकता है बचे वे लेकिन 33% पर सिरफ SC महिला है 33% पर ST महिला है 33% पर OBC महिला है 33% पर जनरल महिला है इस तरीके से vertical horizontal reservation implement किया जाता है fertilizer policy fertilizer department के secretary के साथ interview हुआ एक उसमें उन्होंने दो बाते बोली major वो दोनों बाते मैं आपको बता रहा हूँ agriculture के point of view से important है या पे देखे क्या सबसे वेली बात भारत सरकार एक नए type का urea लेके आ रही है जिसको कहते है नानो यूडिया नानो यूडिया मतलब कि जो traditional यूडिया होता है जो original यूडिया होता है उसको हमने बोला कि धीरे धीरे हटा दिया जाएगा उसको धीरे धीरे हटा दिया जाएगा original यूडिया को खटा दिया जाएगा और उसकी जग आप धीरे धीरे हम नानो यूडिया को ले आएंगे सवाल उता है फरक क्या है फरक है सर्फेस एरिया का सबसे बड़ा केमिस्ट्री में एक प्रॉपर्टी होती है हमेशे द्यान रखना पहले यहाँ पर बेसिक केमिस्ट्री समझो केमिस्ट्री के एक बेसिक प्रॉपर्टी होती है सर क्या होती है आपने कभी कपूर यूज करा है जो वो पूजा में कपूर इस्तमाल होता है जो स्क्वेर शेप में आता है वाइट का लगा कैमफर यूज करा कभी अगर आपने कैमफर यूज करा है कि अगर आप वो camphor को आरती करते बे as it is डाल दोगे अंदर square shape में तो वो देर से जलता है और जो वो वो जो fire होती है वो भी धीरे धीरे जलती है लेकिन अगर आप वो camphor को तोड़ के चूरा बनाके उसमें डालोगे तो वो जल्दी जलेगा और ज्यादा उसमें fire निकलती है कभी observe correct कभी ऐसा observe करें कि जो चूरा होता है camphor का जो camphor को तोड़ तोड़ के आप डालते हैं उसमें वो एक तो जल्दी जलेगा और उसमें जो fire होती है वो जल्दी जलती है ये नो नो नी चलेगा मैं बता रहूं ऐसा होता है ठीक है या फिर चलो एक example और देता हूँ कि आपने देखा होगा कि जो चीनी होती है आपने शिकंजी में चीनी डाली चीनी के cubes होते हैं छोड़ोड़े वो देर में घुलते हैं अगर आपने चीनी का पाउडर डाला चीनी को आपने पहले पीस लिया वाइट पाउडर मना लिया वो पाउडर आपने पानी में डाला तो फटा-फट से गुल जाता है ये तो देखा होगा ये तो देखा होगा है ना येस कि जो चीनी का powder होता है वो जल्दी घुलता है पानी में और चीनी के जो cubes होते है crystals of sugar वो देर से घुलते है ठीक है हाँ चलो भाई अंकुर भाई ने देखा है अब हम आगे बढ़ सकते है ठीक है ये क्यों होता है कि चीनी का जो एक बड़ा particle है ये देर में घुलेगा और जो चीनी का powder है वो पानी में जल्दी घुल जाता है जल्दी असर करता है ऐसा क्यों हो उसका chemistry वाला reason ये है कि अगर आप ये पूरा area measure करोगे न ये पूरा area आप देख रहे हो बारिस का surface area ये कम होता है एक जो बड़ा particle है chemistry समझो इसकी जो एक बड़ा particle है इसका surface area है ये कम होता है सर देखने में तो बड़ा लग रहा है बड़ा लग रहा है लेकिन अगर आप इन सब का surface area अड़ करोगे वो जादा निकलेगा ये fact होता है chemistry का कि अगर आप एक बड़ी item का area देख रहे हो वो हमेशा कम होगा अगर आप उसे छोटोटे particles में break कर दोगे तो उसका area हमेशा जादा होगा more surface area less surface area समझा रहे है yes or no more surface area and less surface area अगली बार चीनी वाला example याद रखना surface area में तो अब मेरे को एक बात बताओ that हमारे reaction speed के लिए कि अगर हमारे को फटाफट से काम कराना है तो बड़ा particle अच्छा है या छोटा particle अच्छा है अगर हमारे को फटाफट से काम करवाना है बहुत तेजी से काम करवाना है reaction speed बढ़ा नहीं है तो उसके लिए बड़ा particle अच्छा है या छोटा particle अच्छा है tiger stuff क्या बोला था छोटे particle हो क्या वो इसी लिए बोला था राइट ठीक है एक बात तो ये जो urea act ये है normal urea और ये है नानो यूडिया बताओ ज्यादा जल्दी काम कौन करेगा नानो यूडिया नॉर्मल यूडिया ज्यादा जल्दी काम कौन करेगा खेत में खेत में ज्यादा जल्दी काम कौन करेगा समझा रहे लॉजिक कि क्यों हम यूरिया को रिप्लेस करेंगे नानो यूरिया से जिससे कि फटाफट से प्लांट्स जो है वो अपनी roots के तुरू मिट्टी में से ये नानो यूरिया को फटाफट से अब्जॉप कर ले और उनकी ग्रोथ जल्दी हो मतलब कि अगर ये plant जल्दी यल्दी absorb करेंगे तो उससे absorption better होगा surface area जादा होगा reaction जल्दी होगा और wastage कम होगी और nano urea सस्ता भी है तो ये cost effective भी है समझा आगे कि क्यों हम nano urea की तरह बढ़ रहे हैं wastage कम, absorption better, reaction fast, surface area जादा clear हो गया? Yes or no? तो ये सरकार की आजकर एक policy चल रही है कि हम nano urea को promote करेंगे rather than urea because of these factors में GS paper 3 के point of view से science and agriculture के point of view से यहाँ पर मैंने points लिख लिए हैं PDF में डाल दूँँगा टेलिग्राम पर देख लेना इसके अलाबाबा fertilizer secretary ने यही बात बोली कि हम रश्या से अभी चीफ fertilizer import करते रहेंगे जब तक भारत को फायदा हो रहा है तो यह तो मैं कई बार आपको बताई चुक हूँ कि रश्या से हम import करते रहेंगे everyone correct on academy पे subscription available at 0% EMI, use the referral code मदुद गुपता, also CSAT के batches शुरूर है on academy पे उसको enroll करेंगे using the referral code मदुद गुपता, optional के batches available है English Hindi bilingual में, do use the referral code for 10% discount, अगला मसला Russia China Relations समझे एक analysis आया सामने और उस analysis में बोला गया कि यह जो Russia-Ukraine की पूरी war हो रही है इसमें जो सबसे बड़ा beneficiary निकलेगा वो निकलेगा चाइना यह जो Russia-Ukraine की war हो रही है, इसमें जो सबसे बड़ा beneficiary निकलेगा, वो चाइना निकलेगा क्यों हो, basically experts कैसा मानना है, कि यह जो Russia-Ukraine की war हो रही है उससे Russia काफी जादा कमजोर हो चुका है Russia ने अपने सारे हत्यार, soldiers जितने भी defense system में सब use कर दी है war में और तब भी वो war जीत नहीं पाया अभी तक मतलब कि Russia जो है इस war में से काफी कमजोर हो जाएगा इस war से इसके अलावा Russia की क्या strength और क्या weakness है और Russia कहां कहां पर कमजोर है जो West के देश हैं, अमरीका यॉरप वगरा वो सब समझ चुके हैं कि Russia कहां पर strong है, कहां पर weak है और वो अभी तक Ukraine को क्यों नहीं हरा पाया जब ये war शुरूई थी मिर को परसनली लगा था कि Russia 10-12 दिन में पूरा Ukraine पर कबजा कर लेगा लेकिन आप देखो, Ukraine ने कितनी जबर्दस रड़ाई करी है और अभी एक साल होने वाला है फरवरी मिस बार को अभी तक Russia कुछ capture नहीं कर पाया है कहने का मतलब, Russia एक तो कमजोर हो चुका और उसकी जो कमजोरिया है वो दुनिया और वेस्ट के सामने आ चुकी है लेकिन चाइना ना तो उसने यूद करा उसके पास अपने हत्यार अभी भी बने वे है और ना ही उसकी कमजोरी वेस्ट को पता तो ऐसे में आपको पता है Russia और चाइना जो है वो partners हैं बताईए हाँ है ना make sense कि Russia जो है वो चाइना के अपर depend हो जाएगा बहुत जादा कि आप मेरे को हत्यार दो क्योंकि मेरे अपने हत्यार जो है वो तो खतम हो चुके है मेरे को आप से हत्यार खरीदने पड़ेंगे और ऐसे में इस war के बाद चाइना के अपर Russia की dependency बड़ेगी और चाइना जो है वो और जादा stronger रहेगा क्योंकि Russia भी फिर उसके अपर dependent हो जाएगा make sense बताईए हाँ आना ठीक है यहाँ पर आपको एक बात और समझने है यह तो गया एक बात कि Russia कमजोर हो चुका है expose हो चुका है चाइना के अपर dependent हो रहेगा यह हो गई एक बात दूसरी बात यह कि अभी अगर हम United Nations में जितने भी proposals आये हैं उनको analyze करें United Nations में जितने भी proposals आये हैं अगर हम उनको analyze करें तो हमार को यह दिखता है कि चाइना ने हर proposal में Russia के favor में vote करा है चाइना ने हर proposal में Russia के favor में vote करा है और India ने हमेशा abstain करा है मतब इंडिया ने multi alignment की policy के अंदर शारे resolutions में abstain करा है India ने abstain करा है because of the policy of multi alignment multi alignment की policy follow करता है हमने abstain करा है लेकिन चाइना ने हमेशा Russia के favor में vote करा है लेकिन Russia के favor में vote करने से Russia जो है war नहीं जीत गया चाइना ने अभी तक Russia को कोई military support, help, हत्यार, weapons कुछ provide नहीं करा है मतलब कि China यहां पर दुनिया की नजरों में अच्छा बने रहने के लिए Russia को कुछ support नहीं कर रहा है internally लेकिन भार से दिखा रहे है कि देखो मैं तो Russia का दोस्त हूँ तो basically Russia जो है इस टाइम पर actual में अकेला पड़ावा है in a way in a way कि China बाहर से तो है किया रहा है कि हाँ मैं सारे resolutions में आपके favor में vote करूँगा लेकिन actual में Russia को कोई वो support प्रोवाइड नहीं कर रहा है clear हो गया yes or no right also recently Russia और China की Pacific Ocean में एक joint excise होती है Air Force की जहाँ पर वो एक दूसरे की Air Force के साथ अपनी training वगरा करते हैं और यह कहते है basically symbolic थी यहाँ पर वो यह signal देना चाहरे है कि NATO जो है वो Russia को provoke कर रहा है तो जैसे NATO में सारे देश आपस में साथ है वैसे ही Russia और China भी एक दूसरे के साथ है कहने का मतलब है यह जो exercise हुई है अभी recently Western Pacific Ocean में Sea of Japanese China Sea में जो exercise हुई है इसका symbol यह है कि Russia और चाइना एक है Russia और चाइना नेटों के खिलाफ है Russia और चाइना साथ में खड़े है China जो है वो Russia के साथ खड़ा है basically इस exercise का मतलब यह है इसमें कुछ बहुत जादा घुसने की जरुतिया बननेगा तो इसके उपर अज़क से 20 मिनद का clickbait वीडियो बन सकता है लेकिन aspirant के point of view उसे बहुत जादा important नहीं आपको सरब यह समझना है क्या रख Russia कमजोर हो जाएगा China के उपर dependent हो जाएगा चाइना रश्या के साथ है इंटर्नली बहुत जादा support करनी रहा लेकिन इन दोनों की जो दोस्तिया बनी रहेगी और दोनों ही NATO और अमरीका के खिलाफ है NATO और US के खिलाफ हैं दोनों ही clear हो गया next India-US Joint Military Exercise अभी मैंने आपको बताया था है इधर राजशन में एक एक्सेसास चल रही है औस्ट्रहिंद बताए था राजशन में एक्सेस चल रही है औस्ट्रहिंद औस्ट्रेलिया और इंडिया की औस्ट्रहिंद और अब मैं आपको एबता रहा हूं कि इधर उत्राखंड में यूएस और इंडिया की जॉइंट मिलिट्री एक्साइज चल रही है क्या मैं बोल सकता हूं कि इंडिया जो है वो अपने कौार्ड के पार्टनर्स के साथ जो उसके कौार्ड के पार्टनर्स हैं उनके साथ अपनी डिफेंस कोलाबरेशन मजबूत कर रहा है जिससे की इंडो पैसिफिक एरिया में फ्रीडम आफ नाविगेशन ओपर्लाइट मिं इंडो पैसिफिक में फ्रीडम आफ नाविगेशन ओपर्फ्लाइट को प्रमोट किया जा सके हैं सोचो बताइए हां है न कि मतलब इंडिया जो है वह इन देशों के साथ अपने क्वार्ड वाले देशों के साथ इन यह में हम लाइकमाइंडेट कंट्रीज भी कह सके हैं वंतलब होता है ऐसे डेश जो हमारे सा सोचता है यूएस हमारे सा सोचता है कि इंडो पैसिफिक में फिडिम आफ नवीकेशन ओवर्सॉयट तो ना चीए hes minded countries ऐसे में यह जो like minded countries हैं जिनके साथ हम यह exercise कर रहे हैं यह clearly दिखाता है कि हम इंडिया चाइना बॉर्डर के बहुत पास मतलब कि जो LACA line of actual control इंडिया और चाइना के बीख में उस line से सिरफ और सिरफ 100 km दूर यह exercise हो रही है मतलब कि इंडिया चाइना बॉर्डर से तिरफ 100 km दूरी exercise हो रही है तो चाइना कहता है कि actual में US और इंडिया के धंगाने का तरीका है कि देखो हम तुमारे पर कभी भी attack कर सकते हैं चाइना इसको ऐसे देख रहा है बलकि हमारा तो ऐसा को intention नहीं है आपको एक्जाम में क्या लिखना है अगर आप से interview में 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 ऐसे में हमने उत्राखंड को चूज करा और ये जो exercise हैं सिर्फ इंडिया की security के लिए defense collaboration के लिए US के साथ they are not directed against any third country they are not directed against China clear होता है they are not directed against any third country they are not directed against China in any way correct yes or no clear करने के लिए और साथ में इंडो पैसिफिक में अपना rule of law maintain करने के लिए ये जो exercise हो रही है इनको maintain करना ज़रूरी है एक बात दूसरी बात they are not directed against any third country ये किसी भी तीसरे देश के खिलाफ directed नहीं है they are not directed against any third country इन exercises का purpose सिर्फ और सिर्फ सिक्यूरिटी, defense, peacekeeping and disaster relief है और कोई purpose नहीं है चाहे वो ये exercise हो या वो ये exercise हो यहाँ पे एक point तो आपको मैंने बता दिया कि ये किसी भी देश के खिलाफ directed नहीं है और इंडिया की security maintain करने के लिए है दूसरी बात यहाँ पे आपको पता है ग्वादर पोर्ट से निकलके चाइना पाकिस्तान economic corridor निकलता है चाइना पाकिस्तान economic corridor निकलता है जो कि इंडिया की territory से निकलता है तो एक्च्वल में चाइना है जो पंचील प्रिंसिबल्स को वाइलेट कर रहा है चाइना है जो हमारी टेरिटोरिल इंटिक्रिटी गलवान एरिया में चाइना ने जो अपने soldiers भेजे वो भी फंचील प्रिंसिबल्स के खिलाव था तो ये दोनों इस चाइना ने गलत करें इंडिया तो अपनी टेरिटरी के अंदर अपनी सेक्योर्टी के ले एक्साइज कर रहा है जो कि चाइना के खिलाफ नहीं है करेक्ट दोनों पॉइंट्स क्लियर हैं कि अगर आपसे इस एक्साइज के बारे में पूछे रहाते हैं तो आप चाइना की गलतियां बताओगे पीस और ट्रैंक्विल्टी अट दा बोर्डर्स और कॉंफिदेंस बिल्डिंग मेंजर्स इंडिया और चाइना ने 93 और 96 में दो अगरीमेंट शाइन करें थे अगरीमेंट पीस और ट्रैंक्विल्टी के लिए और दूसरा और दूसरा और पीस और ट्रैंक्विल्टी मेंजर्स लेना है मतलब कि इंडिया और चाइना बौर्डर पर लड़ाई नहीं करेंगे और दोनों की आर्मी जो हैं अलग-अलग कदम उठाएंगे एक दूसरे का विश्वास जीतने के लिए चाइना कहता है कि ये जो ये जो यूएस के साथ एक्सराइज हो रही है इंडिया की ये 93 और 96 दोनों अग्रीमेंट्स के खिलाफ है लेकिन अक्च्वल में चाइना ने जो चाइना पाकिसान एकनॉमिक कॉरिडर बनाया और गल्वान में जो उसके सोल्जर हमारी टेरिट्री में इल्लीगली घुसा है एक्च्वल में वो 93 और 96 के खिलाफ है मतलब कि ये जो चाइना के आक्शन है एक चाइना पाकिसान एकनॉमिक कॉरिडर और यहां पे गल्वान एरिया में जो ये गुसाए ये दोनों आक्शन जो है ये 93 और 96 के अग्रीमेंट का वाइलेशन है इंडिया ने जो भी का भी वाइलेशन है 93 का भी वाइलेशन और 96 का भी वाइलेशन है तो एक्च्वल में जो एग्रीमेंट वाइलेशन किया है वो चाइना ने किया हमने नहीं किया है गॉट इस और नो 93 का पीस और ट्रेंक्विल्टी अग्रीमेंट और 96 का कॉंफिदेंस बिल्डिंग मेजर अग्रीमेंट की एक दूसरे के साथ जो है शांती बना रखेंगे कोई भी डिस्क्वूट होगा फोन पर बात करके रिजॉल्व कर लेंगे मीटिंग कर लेंगे दोनों के सोलजा साथ में कल्चिरल फेस्टिवल अगरा करेंगे बॉर्डर पर मिठाईया एक्सचेंज करेंगे यह सब कॉंफिदेंस मेजर की एक दूसरे के दार विश्वास बनाएंगे लेकिन चाइना ने दोनों कदम उठा के हमारा विश्वास तोड़ा है और इंडिया चाइना के बीश में विश्वास की कमी है आज की तारिक में ताइस म्यूच्वल ट्रस्ट डेफिसेट एक-एक वर्ड एक-एक पॉइंट लियर है नेक्स्ट है Great Indian Bustard, बहुत important bird है हमारा, Great Indian Bustard, Supreme Court ने बोला कि यह जो bird है, यह critically endangered bird है, यह critically endangered है, मतलब कि यह कभी भी जो एक खत्रे में पर सकता है, wipe out हो सकता है, खतम हो सकता है, तो Supreme Court ने सरकार से सवाल पूचा कि सरकार एक बार बताईए, जैसे आपने Project Tiger, Project Elephant यह सब शुरू करा था, तो क्यों ना वैसे ही, आप एक Project GIB शुरू करो, Project GIB मतलब कि Project of Great Indian Bustard आप ऐसा क्यों नहीं शुरू करते हो, जैसे आपने Project Tiger शुरू किया था, ऐसा सवाल Supreme Court के सरकार स जो है, वो काफी ज़्यादा कम हो रहा है, तो यह जो Great Indian Bustard है, यह राजसानों गुजरात में मिलता है, और पर्टिकुलर्ली यह बर्ड जो है, सिरफ और सिरफ ग्रास लैंड में मिलता है, मतलब कि यह जो बर्ड है, एक्चुल में, यह इंसेक्स, लिजर्ड और ग्रास सी एरिया, वहाँ पर अगर Great Indian Bustard है, मतलब कि यह ज़्यादा बहुत हेल्दी है, वहाँ पर छिपकली, इंसेक्ट और यह से बायो डाइवर्सिटी अच्छी है, क्योंकि इसको वहाँ पर खाना मिल रहा है, अगर आपके ग्रास लैंड में Great Indian Bustard नहीं है, तो इसका मतलब वो जो ग्रास लैंड है, वो काफी ज़्यादा खराब हेल्थ में है, तो बेसिकली Great Indian Bustard की जो प्रेजन्स है, वो हमारको एक ग्रास लैंड की हेल्थ के बारे में बताती है, यह सबसे ज़्यादा यह हमारको गुजरात राजसन में मिलते हैं, और ग्रास लैंड एरियास में मि पाया गया research में, कि बेसिकली जब यह लंबी flight लेता है bird, जब यह जोर से उड़ता है, इसकी vision जो है, वो कमजोर होती है, मतब कि यह जो सामने देख रहा है, इसकी vision एक्च्वल में कमजोर होती है, इसको सामने का दिखता नहीं है, तो जब उपर बिजली के बड़े- और इनकी मिर्त्य हो रहाती है, तो ऐसे में Supreme Court ने कुछ साल पहले quarter pass किया था, कि जहाँ जहाँ पे Great Indian Bustard मिलता है, वहाँ पे बिजली के तारों को underground कर दिया जाए, सारे के सारे जो बिजली के तारों को जमीन के नीचे पता जाए, लेकिन अभी तक ऐसा कोई काम हुआ नही है, तो लेकिन आपको इनके cause of death पता होना चाहिए, कि इनकी जो vision होती हो पूर होती है, जिससे इनको बिजली के तार ठीक से दिखनी बात है, यह है Great Indian Bustard, एक छोटा सा मसला, कीरित पार एक पैनल, सरकार ने बनाना था, gas prices को determine करने के लिए, ONGC और दूसरी सरकारी कंपनियां, जो gas निकालती है, कृष्णा गुदावरी बेसिन में और इधर उधर इन सब जगाओं पे, जो यह gas निकालती है, ONGC और दूसरी सरकारी कंपनियां, इनका gas का price क्या होना चाहिए, यह market में gas किस rate पे बेचेंगी, natural gas जो निकालती है, यह किस rate पे बेचेंगी, इसको decide करने के लिए, सरकार ने यह एक panel बनाया, कीरित पार एक panel, इस panel ने recommend कर रहा है, कि सरकार, बेसिकल यह जो सरकारी कंपनियां, ONGC और दूसरी सरकारी कंपनियां, गैस वली, यह market में जो gas बेचेंगी, वो 4 डॉलर से 6.5 डॉलर के बीच में rate रहेगा, 4 डॉलर टू 6.5 डॉलर पर यूनिट, 4 डॉलर के नीचे नहीं बेचेंगी, और 6.5 डॉलर के उपर नहीं बेचेंगी, मतलब कि कीरित पार एक panel ने बोला है, कि natural gas का rate है, वो इस range में होना अची है, और उसके बाद जनवरी 2027 से, जो gas का price होगा, वो fixed नहीं होगा, जो gas निकल रही है, जमीन में उसका rate ऐसा होता है, कीरित पारिक पैनल ने बोला है, कि अभी 1-2 साल और ऐसे चला लो, लेकिन 2027 से, जनवरी 2027 से, आपका जो gas का rate होगा, और market determined होगा, कि market में जो gas का rate होगा, वो रोज change होगा, और यह fix नहीं रहेगा, ऐसा उन्होंने recommendation दिया, gas sector को आगे बढ़ाने के लिए, बहुत जादा important नहीं है, कभी इसे फस जाएगा कोई सवाल, बट otherwise no need, छोटे मोड़े एक दो मसले, गुजरात में चुनाव चल रहा है विधान सबागा, तो हाँ पर शराब और गांजा पकड़ा गया, freebies पकड़ेगा, election commission ने, और यह जो अपना anti-terrorist squad है, उन्होंने कुछ समान पकड़ा, मतलब की money power, muscle power, election, free, fair, frequent election होने चाहिए, लेकिन यह सब चीज़ा पकड़ी आती हैं, तो अपनी democracy के खिलाफ है, इसके लावा, आंदरप्रदेश में donkey के slaughter को रोका गया, कि कुछ लोग यह समझते हैं कि गदा जो हो इतनी महनत करता तो उसके muscles मजबूत होते हैं, गदे का meat खाओगे तो उससे हमारे भी muscles मजबूत होंगे, तो ऐसा लोगों को लगता है, तो donkey को रोकने के लिए, आंदरप्रदेश की police ने कई जगा पे चापा मारा है, राइट, यह थे आज के current affairs, अनक्याड़मी पे last mile interview guidance program शुरू होने वाला है, इसके अलावा अगर आप EPF की त्यारी कर रहे हो, तो use that, अफिर को मदद गुपता सब्सक्राइब ठरने के लिए, आज का अगबार थोड़ा सा boring था, कुछ बहुत जादा खास था नहीं आज के अगबार में, बट जितने मुद्द हैं, वो सारे के सारे cover कर लिए, सो यह थे आज का current affairs, समझा आया सब? Yes or no? All clear? तो रुकेंगे आज, PDF डाल दूँगा टेलिग्राम पे,